चिंता नहीं आपको, सिर्फ चिंता राहुल गांधी की है, सिर्फ चिंता भारत जोड़ो यात्रा की है, सिर्फ चिंता कांग्रेस पार्टी की है। पॉलिटिकल प्रोटोकॉल से बाज आइए, मेडिकल प्रोटोकॉल लाइए।
क्या राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को डर सताने लगा है?
तो भारत सरकार को सिर्फ राहुल गांधी दिख रहे हैं, भारत सरकार को सिर्फ कांग्रेस पार्टी दिख रही है, भारत सरकार को सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा दिख रही है।
क्या भारत जोड़ो यात्रा को रोकने की साजिश की जा रही है? ये सवाल इसलिए किए जा रहे हैं क्योंकि कांग्रेस के कई बड़े नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि एक षड्यंत्र के तहत जो है भारत जोड़ो यात्रा को रोकने की कोशिश की जा रही है, राहुल गांधी को रोकने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा में जो भीड़ आ रही है उससे भारतीय जनता पार्टी को डर सताने लगा है। क्या है पूरा मामला, आपको विस्तार से बताते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
स्वागत है आपका AR News India पर, मैं हूं आपके साथ Aqil Raza. कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा जिसका नेतृत्व खुद राहुल गांधी कर रहे हैं और आप देख ही सकते हैं कि लगातार ये यात्रा जैसे जैसे आगे बढ़ रही है भारी हुजूम इसमें शामिल हो रहा है। भारत जोड़ो यात्रा को भारी समर्थन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। ये तस्वीरें आपके सामने, ये हरियाणा की तस्वीरें हैं और अब जो है हाल ही के दिनों में यानी कल परसों जो है दिल्ली में प्रस्थान ये यात्रा करने वाली है और ये तस्वीरें जैसे ही बाहर आ रही हैं तो आप देखें कितनी भारी मात्रा में लोग एकत्रित हो रहे हैं, राहुल गांधी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे चल रहे हैं और इन्हीं तस्वीरों को दिखा करके कांग्रेस आरोप लगा रही है कि इस भीड़ से भारतीय जनता पार्टी को डर सताने लगा है। उन्हें एहसास होने लगा है कि अब जो है भारत जुड़ रहा है और भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो रहा है। लेकिन इसी बीच जो खबरें आ रही हैं उसको भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। वो खबरें हैं कोरोना के नया नए वेरिएंट की। कहा जा रहा है कि स्वास्थ्य के मद्देनजर जो है इस पर सतर्कता बरतनी चाहिए और कोरोना के नए वेरिएंट से निपटने के लिए हमें पहले से ही सारी सुविधाएं अपना लेनी चाहिए, सुरक्षा के पूरे इंतजाम कर लेने चाहिए। और इसी के एवज में कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा बता रहे हैं कि राहुल गांधी को भी स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से एक लेटर पहुंचा है और भारत जोड़ो यात्रा रोकने की बात कही जा रही है। लेकिन वहीं पर यह भी कहा जा रहा है कि सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा को रोकने की क्या यह साजिश है, क्योंकि अगर गाइडलाइंस है वो सबके लिए क्यों नहीं है, सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा के लिए गाइडलाइंस क्यों बनाई जा रही हैं या कांग्रेस पार्टी के लिए ही गाइडलाइंस क्यों है? ऐसी गाइडलाइंस बनाइए जो पूरे देश के लिए हो, जिसमें कांग्रेस पार्टी भी उसका सम्मान करेगी। इससे पहले कि आपके सामने रखा जाए कि पवन खेड़ा क्या कुछ कह रहे हैं, आपके सामने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुछ तस्वीरें सामने रख देते हैं, ये भी चर्चा का विषय बनी हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सदन के अंदर मास्क लगा करके पहुंचे और ये एक तरीके का सुझाव है कि पहले ही हम उसकी तैयारी करें, मास्क लगाएं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक वीडियो वायरल हो रही है जो कि एक शादी समारोह की बताई जा रही है। ये तो आपके तस्वीर आपके सामने आप देख सकते हैं, यहां पर प्रधानमंत्री मास्क लगाए हुए नहीं है और यही कहा जा रहा है कि एक ही दिन में दो तस्वीरें, एक सदन की एक बाहर की। सदन में कोरोना का डर दिखाया जा रहा है लेकिन शादी में कोरोना नहीं है, यह आरोप लगाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर सवाल खड़े हो रहे हैं। आ, वसीम अकरम त्यागी है, लिख रहे हैं कि दो तस्वीरें, दोनों एक ही दिन की, दोनों एक ही शख्स की। जब संसद में बैठे तब कोरोना था, लेकिन जब शादी में शरीक हुए तब कोरोना नहीं था, इसलिए मास्क भी नहीं लगाया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है जिसमें वो आ, शादी समारोह का में आ, शामिल होने के लिए गए हैं, ऐसा बताया जा रहा है। रणविजय सिंह लिख रहे हैं कि मनोमर मनोरम दृश्य, कल रात प्रधानमंत्री मोदी एक शादी समारोह से समारोह में पहुंचे, अच्छा हुआ कल रात तक देश में कोरोना नहीं आया था, वरना मास्क लगाना पड़ता। इसके साथ ही एक ट्वीट और आपके सामने रखते हैं, उसके बाद में हम पवन खेड़ा ने जो सवाल खड़े किए हैं वो आपके सामने रखेंगे। सूर्य प्रताप सिंह आईएएस रिटायर्ड हैं, लिख रहे हैं कि मालिक ने जो टास्क दिया अच्छे से निभा रहे हैं चाटुकार चैनल। गोदी मीडिया को लेकर ये कह रहे हैं, लॉकडाउन का भय दिखा दिखाकर दहशत फैला रहे हैं, कारण दिल्ली की तरफ आ रहा प्रवाह अथवा असल समस्याओं से ध्यान भटकाना या फिर दोनों। यानी ये कह रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा जो अब दिल्ली की तरफ कूच कर रही है, पहुंचने ही वाली है, और उसी की वजह से जो गोदी मीडिया चैनल हैं वो कोरोना का डर दिखा रहे हैं, वो लॉकडाउन का डर दिखा रहे हैं, भय का माहौल बनाना चाह रहे हैं जिससे इस यात्रा को रोका जा सके, इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। हालांकि ये अलग एक गाइडलाइंस है सरकार की तरफ से जो सबको माननी पड़ेंगी, लेकिन वो सबके लिए हो। अब आप आपके सामने रखते हैं कि पवन खेड़ा क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं। पवन खेड़ा ने अपनी बात में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी को और मौजूदा सरकार को घेरने की कोशिश की है, सुनिए आप।
माननीय स्वास्थ्य मंत्री ने, जैसा कि जयराम रमेश जी ने बताया कि एक भाजपा सांसद राजस्थान से हैं बीपी चौधरी, उनके पत्र का हवाला देते हुए राहुल गांधी जी को यह पत्र प्रेषित किया। हम ये जानना चाहते हैं, क्या इसी तरह का पत्र भारतीय जनता पार्टी के राजस्थान के अध्यक्ष सतीश पुनिया को भी भेजा है जो जन आक्रोश यात्रा निकाल रहे हैं? मानता हूं उस जन आक्रोश यात्रा में भीड़ नहीं आ रही, मानता हूं भारत जोड़ो यात्रा में भीड़ बहुत आ रही है। क्या इस तरह का पत्र कर्नाटक की भाजपा को भी भेजा गया है जो एक और यात्रा निकाल रहे हैं, उसमें भी भीड़ नहीं आ रही है? मैं मानता हूं, स्वीकार करता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा में उत्साह है और भीड़ ज्यादा आ रही है। आज अभी यहां से आप हवाई अड्डे जाइए, हवाई जहाज में बैठिए, न आपको मास्क लगाने को कहा जाएगा, न कोई सैनिटाइजर दिया जाएगा, खत्म। क्या भारत सरकार ने नियमों का की कोई घोषणा की है? कोई प्रोटोकॉल की घोषणा की है? क्या संसद का सत्र स्थगित कर दिया गया है, फिजिकल जो चल रहा है कि वो भी ऑनलाइन होगा? तो भारत सरकार को सिर्फ राहुल गांधी दिख रहे हैं, भारत सरकार को सिर्फ कांग्रेस पार्टी दिख रही है, भारत सरकार को सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा दिख रही है, और कोई यात्रा नहीं दिख रही, और कोई भीड़ जहां हो रही है वो नहीं दिख रहा। हम नियमों का पालन करेंगे बशर्ते आप नियमों की घोषणा करें, और वो नियम सबके लिए लागू होने चाहिए, सिर्फ राहुल गांधी के लिए नहीं, सिर्फ कांग्रेस पार्टी के लिए नहीं।
तो ये पवन खेड़ा थे और बता रहे हैं कि कैसे कांग्रेस को निशाने पर लेने का काम कर रहे हैं और सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा निशाने पर है क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा से डर सताने लगा है। पंखुड़ी पाठक हैं कांग्रेस की नेता, लिख रही हैं कि ये जो हर दिन राहुल जी व कांग्रेस के नेतृत्व में नेतृत्व पर निम्न स्तर के बयान आ रहे हैं, ये जो सरकारी पत्रकारों द्वारा फेक न्यूज चलाई जा रही है, ये जो दरबारी मुंतशिर मुंतशिरों से जबान गंदी कराई जा रही है, मनोज मुंतशिर को निशाने पर लेते हुए कह रही हैं, ये सब भारत जोड़ो यात्रा की लोकप्रियता का असर है, तो लगे रहो साथियों। और उन्होंने वीडियो साझा किया है, वीडियो आपकी स्क्रीन पर, ये वही वीडियो है जो भारत जोड़ो यात्रा दिल्ली की तरफ कूच कर रही है और इसमें आप देख सकते हैं किस तरह से लोग जुड़ रहे हैं राहुल गांधी के साथ। और यही बताने का प्रयास यहां पर पंखुड़ी पाठक कर रही हैं कि भारत जोड़ो यात्रा में जो लोग शामिल हो रहे हैं उससे जमीन खिसक रही है और उसी से डर सताने लगा है। और यही वजह है जो आ, मनोज मुंतशिर जैसे शायर जो हैं वो आ, गलत ज़बानी कर रहे हैं। और यही वजह है जो पत्तलकार, सरकारी पत्तलकार यानी पत्रकारों को कहा है, मीडिया को इन्होंने निशाने पर लेते हुए कहा है कि मीडिया अपना काम सही से नहीं कर रही है। बहरहाल क्या कुछ होने वाला है और किस तरह का वेरिएंट आया है, और ये बात सबको मानना पड़ेगा कि स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से अगर कोई गाइडलाइंस कोरोना को लेकर आती हैं तो वो सभी को माननी होंगी, लेकिन सवाल वही है कि वो जो भी गाइडलाइंस हो वो सबके लिए हो, क्योंकि जिस तरह से कांग्रेस के नेता आरोप लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के अगर कोई नेता रैली कर रहा है तो उसमें कोरोना नहीं पहुंच रहा है, शादी समारोह में कोरोना नहीं पहुंच रहा है, लेकिन अगर कांग्रेस की यात्रा चल रही है तो उसमें कोरोना पहुंच रहा है, तो ये दोहरा मापदंड किस तरह का। बहरहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जो फैक्ट हमने आपके सामने रखे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सदन में मास्क लगाकर बैठना और शादी समारोह से निकलती हुई तस्वीरों को लेकर, साथ ही जो पवन खेड़ा कांग्रेस के प्रवक्ता कहते हुए नजर आए, उसको लेकर आपका क्या कुछ कहना है? क्या आपको भी लगता है कि वाकई भारतीय जनता पार्टी को डर सताने लगा है, वो कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा को रोकने के प्रयास में लगे हुए हैं, वो राहुल गांधी के बढ़ते कदमों को रोकने के प्रयास में लगे हुए हैं, या वाकई आपको लगता है कि नहीं, हमें सतर्क रहना चाहिए और इन सभी चीज़ों का जो है पालन करना चाहिए ताकि हम किसी भी गंभीर समस्या में हमारा देश नहीं पड़े। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय जरूर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। शुक्रिया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.